नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, कल हमने एक वीडियो बनाया था जहां पर हमने साउथ के टॉप 10 एक्टर और डायरेक्टर के ड्यूज की जानकारी प्रोवाइड करी थी। वीडियो में काफ़ी सारे कमेंट आए कि आखिर हम कैसे Mahesh Babu x Puri Jagannadh, Thalapathy Vijay x LokeshKanagaraj और ram.charan x SSRajamouli जैसे एक्टर और डायरेक्टर के कोलेब्रेशन को भूल सकते हैं। दरअसल हमने वीडियो की स्टार्टिंग में ही कहा था कि यहाँ पर हम उन एक्टर और डायरेक्टर की बात करने वाले हैं जिन्होंने मिनिमम 3 फिल्मों में काम तो किया ही हो। आगे आने वाले वीडियोस में हम एक ऐसा भी वीडियो प्लान कर चुके हैं जहां पर हम उन एक्टर और डायरेक्टर के ड्यूज की जानकारी प्रोवाइड करेंगे जिन्होंने 2 सक्सेसफुल फिल्मों में काम किया और ऑडियंस को उनके थर्ड कोलैबोरेशन को लेकर काफ़ी एक्साइटमेंट है। बहरहाल ये वीडियो हमारे कल वाले वीडियो का ही पार्ट 2 है जहां पर हम अगेन 10 और ऐसे ही एक्टर और डायरेक्टर की जानकारी प्रोवाइड करेंगे। मगर उससे पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस वीडियो का पार्ट 1 अभी तक नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देख लें, उसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन पर दी गई है। खैर, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो में अंत तक बने रहें। नंबर 11 एच विनोद और थला अजीत कुमार। दोस्तों, ये कॉलीवुड का one of the most appreciated actor और डायरेक्टर की जोड़ी है जिन्होंने साथ में 3 सक्सेसफुल फिल्में डिलीवर करी हैं। इनका पहला कोलैबोरेशन साल 2019 की फिल्म नरकोंडा परवाई में देखने को मिला था। ये बिग बी की फिल्म पिंक की रीमेक थी जिसने वर्ल्ड वाइड में 181 करोड़ की कमाई करी। आगे चलकर इन्होंने अजीत कुमार के साथ बैक टू बैक 2 फिल्मों में और काम किया। दोस्तों, ये फिल्में थी वलीमई और थुनिवु और ये फिल्में भी तमिल बॉक्स ऑफिस पर बहुत बड़ी सक्सेस साबित हुई। Number 12 Mahesh Babu x Trivikram Srinivas. दोस्तों, इन दोनों ने भी साथ में 3 फिल्मों में काम किया है। इनका पहला कोलैबोरेशन हमें साल 2005 की फिल्म अथाड़ू में देखने को मिला। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई, साथ ही साथ उस साल की one of the highest grosser film भी थी। आगे चलकर इन एक्टर डायरेक्टर ने साल 2010 की फिल्म कलेजा में भी साथ में काम किया जो कि 3 सालों के बाद महेश बाबू की कमबैक फिल्म थी। हालांकि ये फिल्म उस समय पर कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाई थी, लेकिन ओवर the period इस फिल्म की आज की तारीख में अपनी एक कल्ट फॉलोइंग बन चुकी है। लास्टली इन दोनों ने महेश बाबू की फिल्म गुंटूर कारम में साथ में काम किया। हालांकि ये फिल्म उम्मीद के मुताबिक बिजनेस नहीं कर पाई और इनका तीसरा कोलैबोरेशन मिसफायर साबित हुआ। Number 13 Ravi Teja x Gopichand Malineni. दोस्तों, मास ऑडियंस के बीच इन दोनों एक्टर डायरेक्टर का एक अलग ही क्रेज है। इन दोनों के साथ में आने का मतलब है कि ऑडियंस के पैसे का पूरी तरह से वसूल होना। इनका पहला कोलैबोरेशन हमें साल 2010 की फिल्म डॉन सीनो में देखने को मिला था। 2010 में रिलीज हुई इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 30 करोड़ की कमाई करी और बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। इसके बाद इन दोनों ने साल 2013 की फिल्म बलूपू में साथ में काम किया जिसने तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर 61 करोड़ की कमाई करी।
लास्टली जब रवि तेजा को अपने कैरियर में कमबैक की ज़रूरत थी तो इन्होंने तीसरी बार डायरेक्टर गोपीचंद मलिनेनी के साथ कोलैब किया और ये फिल्म थी क्रैक। दोस्तों ये फिल्म साल 2021 में रिलीज हुई, जो कि रवि तेजा के कैरियर की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म कहलाई। नंबर 14 हरि एक्स सूर्या। दोस्तों ये कॉलीवुड का एक बेहद ही Successful Actor Director की जोड़ी है, जिन्होंने साथ में दो तीन फिल्में ही नहीं बल्कि पांच फिल्मों में काम किया और ये सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल वेंचर साबित हुई। सूर्या की सिंघम सीरीज इन दोनों का ही ज्वाइंट वेंचर है और इस सीरीज के अंतर्गत अब तक तीन फिल्में आ चुकी हैं। आप जानते ही होंगे कि सिंघम का रोल प्ले करने से सूर्या की पैन इंडिया पर कितनी मैसिव फैन फॉलोइंग बढ़ी थी। बहरहाल इसके अलावा इन्होंने दो फिल्मों में और काम किया, एक थी साल दो हज़ार पाँच की आरू और दूसरी थी साल दो हज़ार सात की वेल। और दोस्तों ये दोनों ही फिल्में बॉक्स ऑफिस पर ह्यूज सक्सेसफुल रहीं। नंबर 15 गोपीचंद एक्स श्रीवास। दोस्तों ये दोनों का भी ऑडियंस के बीच एक अलग ही क्रेज देखा जा सकता है। दोस्तों गोपीचंद और श्रीनिवास ने आज तक तीन फिल्मों में साथ में काम किया, जिसमें से इनकी शुरुआती दो फिल्में बहुत बड़ी सक्सेस साबित हुई। इनका पहला कोलेब्रेशन साल दो हज़ार सात में देखा गया, फिल्म थी लक्ष्यम, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद इन दोनों ने लोकेम फिल्म में काम किया, जो कि गोपीचंद के कैरियर की अब तक की लास्ट बड़ी सक्सेस है। तीसरी बार इन दोनों ने रामा बानम फिल्म में काम किया, जो कि बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह से मिसफायर साबित हुआ। हालांकि इसके बावजूद इस एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी के काफ़ी सारे फैंस हैं। Number 16 Pawan Kalyan x Trivikram Srinivas. दोस्तों ये भी तेलुगु इंडस्ट्री का एक बहुत ही फेमस एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी है, जिन्होंने अब तक तीन फिल्मों में काम किया। इसमें से इनकी शुरुआती जो दो फिल्में हैं उनकी आज की तारीख में तेलुगु ऑडियंस के बीच एक अलग ही कल्ट फॉलोइंग है। इनका पहला कोलेब्रेशन हमें साल 2008 की फिल्म जलसा में देखने को मिला, जो कि बॉक्स ऑफिस पर ह्यूज ब्लॉकबस्टर रही और ओवर the period इस फिल्म की अपनी एक लेगेसी है। दूसरी बार ये दोनों एक्टर डायरेक्टर साल 2013 की फिल्म अतरंगी दरेदी में साथ में देखने को मिले। दोस्तों इस फिल्म ने मगधीरा के रिकॉर्ड को तोड़ते हुए बॉक्स ऑफिस पर 202 करोड़ की कमाई करी और बाहुबली के रिलीज होने से पहले ये तेलुगु इंडस्ट्री की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म थी। तीसरी बार इन्होंने अज्ञातवासी फिल्म में काम किया, लेकिन इस बार इनका ये कोलेब्रेशन पूरी तरह से मिसफायर हो गया। हालांकि आज भी कुछ दर्शक ऐसे हैं जो इन्हें चौथी बार साथ में कोलेब्रेशन करते हुए देखना चाहते हैं। Number 17 Nani and Mohan Krishna Indraganti. दोस्तों ये एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी भी काफ़ी फेमस है, जिन्होंने तीन सक्सेसफुल प्रोजेक्ट में साथ में काम किया है। इनफैक्ट नानी ने अपना डेब्यू भी इन्हीं निर्देशक के अंतर्गत किया। दोस्तों ये फिल्म थी अस्ता चम्मा, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रही। आगे चलकर इन दोनों एक्टर डायरेक्टर ने साल 2016 की फिल्म जेंटलमैन में कोलैब किया और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल वेंचर साबित हुई।
लास्टली इन्होंने साल 2020 की फिल्म we में काम किया, जो कि कोविड के चलते ओटीटी पर रिलीज हुई। हालांकि ऑडियंस ने इस फिल्म को भी खूब पसंद किया। नंबर 18 शिवा अन्ना एक्स हर्षा। दोस्तों ये कन्नड़ा इंडस्ट्री का एक बहुत ही Successful Actor Director की जोड़ी है, जिन्होंने कई फिल्मों में साथ में काम किया और हर बार ऑडियंस को एक अलग ही एक्सपीरियंस प्रोवाइड किया है। दोस्तों इनका पहला कोलैबोरेशन हमें साल 2013 की फिल्म बजरंगी में देखने को मिला, जो कि बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। साथ ही साथ ओवर the period इस फिल्म की अपनी एक कल्ट फॉलोइंग बन चुकी है। आगे चलकर इन दोनों एक्टर और डायरेक्टर ने इसी फिल्म के सीक्वल में काम किया। दोस्तों ये फिल्म थी बजरंगी 2, जिसने कन्नड़ा बॉक्स ऑफिस पर 40 करोड़ प्लस की धाकड़ कमाई करके दिखाई। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। दोस्तों इसके अलावा आखिरी बार इन्होंने वेदा नाम की फिल्म में काम किया। इस फिल्म के जरिए इन्होंने सक्सेस की हैट्रिक जड़ी और आज की तारीख में ये एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी काफ़ी फेमस है। नंबर 19 जयम रवि और मोहन राजा। दोस्तों ये दोनों सगे भाई हैं और आज की तारीख में एक प्रोमिनेंट एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी भी हैं। बड़े भाई मोहन राजा ने अपने भाई के कैरियर को संभालने के लिए कई सारी नोटेबल फिल्में बनाई और इत्तेफाक ये देखिए ये सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रहीं। इसमें थी साल 2003 की जयम, 2004 की एम कुमारन सन ऑफ महालक्ष्मी, 2006 की उनक्का इनक्कम, 2008 की संतोष सुब्रमण्यम और 2010 की थिल्लागड़ी। दोस्तों ये सारी फिल्में कमर्शियली सक्सेसफुल रहीं और किसी न किसी साउथ फिल्मों की रीमेक थीं। इसके बाद इन एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी पर रीमेक फिल्मों के आरोप लगने लगे। डायरेक्टर मोहन राजा ने अपने कैरियर में ज़्यादातर रीमेक फिल्मों में ही काम किया है। इसके चलते एक टाइम के बाद इन्हें काफ़ी क्रिटिसाइज किया जाने लगा। फाइनली इन्होंने अपने भाई जयम रवि को लेकर अपने कैरियर की पहली ओरिजिनल फिल्म डायरेक्ट करी। दोस्तों ये फिल्म थी थानी ओरवन। दोस्तों मात्र 15 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 120 करोड़ की कमाई करी, जो कि तमिल बॉक्स ऑफिस पर ह्यूज ब्लॉकबस्टर तो साबित ही हुई, साथ ही साथ जयम रवि और उनके भाई के कैरियर की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म भी कहलाई। फिल्म की सफलता ने लोगों के क्रिटिसिज्म का जवाब तो दिया ही, साथ ही साथ आज की तारीख में ये ऐसी एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी है जिनका 100% सक्सेस रेशियो है। दोस्तों बहुत ही जल्द आपको ये दोनों थानी ओरवन के सीक्वल में भी देखने को मिलेंगे। बहरहाल लास्टली हम बात करेंगे एक सबसे स्पेशल कोलैबोरेशन की। दोस्तों ये है प्रियदर्शन और मोहनलाल सर का। इस एक्टर डायरेक्टर ने साथ में काम करते हुए एक लेगेसी सेट करी है। इन दोनों ने मलयालम इंडस्ट्री की दशा और दिशा तो बदला ही, साथ ही साथ एक ऐसी हिस्ट्री सेट करके दिखाई है जो शायद ही कोई एक्टर और डायरेक्टर की जोड़ी तोड़ पाए। इन्होंने साथ में दर्जनों सक्सेसफुल फिल्मों में काम किया जिनकी आज की तारीख में अपनी एक कल्ट फॉलोइंग है। इनफैक्ट अक्षय कुमार और प्रियदर्शन की जो फिल्में आपको पसंद है वो कहीं ना कहीं मोहनलाल और प्रियदर्शन की मलयालम फिल्मों की रीमेक ही रही हैं। बहरहाल ये रहे उन 20 एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी जो साउथ में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ अगर हमने फिर भी कोई एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी को मिस कर दिया हो तो उसकी जानकारी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।